आज आप जो वीडियो देखने जा रहे हैं, मैं आपको बता दूं, जो ख़ास तरीके से लोगों के दांतों में दर्द होता है, मसूड़े सूज जाते हैं, खून बहता है, मसूड़े हिल जाते हैं, दांत हिलने लगते हैं, दांतों में दर्द होता है, बहुत ही कठिन दर्द होता है, कभी नींद नहीं पड़ती है और दांत हिलने लगते हैं। दांत ये होता है, चलो निकलवा दें भैया नया, और आप निकलवाने के लिए तैयार हो जाते हैं। दांत निकालने से बहुत ज़िंदगी का बहुत सफ़र लंबा होता है। तो मैं बता दूं, दांतों की सुरक्षा के लिए मैं आज इस पेड़ को लेकर के आया हूं और आपको इसके बारे में बताने जा रहा हूं। दंत शूल कैसे ख़त्म होता है, दांत का दर्द कैसे ख़त्म होता है, मसूड़े कैसे ठीक होते हैं। फिर आप उखाड़ना चाहेंगे तो उखड़ेंगे नहीं। मैं आपको बता दूँ, अगर दांतों में आपके दर्द हो रहा है, मसूड़ों में दर्द हो रहा है, दांत हिल रहे हैं और दांतों में कीड़े लग गए हैं, कीड़ों की, ये दांत के कीड़ों की नंबर एक की दवा है। मैं अवगत कराता चलूँ कि इसकी दतून को तो मैं बता रहा हूँ, करने के साथ साथ सुबह उठिए आप, थोड़ा से कड़वा तेल ले लीजिए आप, हाथ में एक दौड़ी में थोड़ा कड़वा तेल ले लिया, लाहौरी नमक हमने उसमें थोड़ा सा डाला और डाल करके उसको हमने रगड़ा और उसको हम दांतों में करते रहें करते रहें। इसकी इसकी जड़ों को ले लिया हमने, उसे करते रहें करते रहें। करने के बाद थोड़ी देर बाद देखेंगे कि हाँ, मेरे मुँह से झाग निकल रहा है और पीलापन निकल रहा है और दर्दों का दर्द का होना कम हो गया। इसका आप रोज़ाना नित्य प्रति करें और इसकी जड़ी बूटियों को आप दांत में दबाते रहें और इसको कूट करके आप खाते रहें, चबाते रहें धीरे धीरे करके। फिर आप थोड़ी सी दो लौंग रख लीजिए दांतों के नीचे। मैं बताता हूँ, धीरे धीरे करके आप ऐसा देखें कि दांत मेरे लोहे जैसे हो गए और वो उखड़ेंगे नहीं। फिर कि आप सोचोगे कि हिला दूँ, हिलेंगे भी नहीं, लेकिन बस ध्यान रखिए कि आप उसको जो है जो है लाहौरी नमक बढ़िया होना चाहिए और जो है सरसों का तेल बढ़िया होना चाहिए। उसको दोनों को मिला करके और उसका मंजन करें और इसके साथ साथ मंजन करने के साथ ब्रुश का प्रयोग ना करें कतई, वो बहुत कड़े होते हैं, वो दांतों को उखाड़ देते हैं और वो हमारे जबड़ों को काट देते हैं। तो इसकी जड़ों को आप ले करके और उसको आप बढ़िया टूथपेस्ट की तरह से आप उसको करते रहें और उसको आप देखते रहें और उसको दांतों के साथ आप चबाते रहें तो दांत को लगे कीड़े भी ख़त्म हो जाएंगे, दांतों की मजबूती भी हो जाएगी और दांतों मसूड़ों में जो दर्द हो रहा है वो भी ख़त्म हो जाएगा और दांत बिल्कुल बेहतरीन हो जाएंगे, चमकते हुए हीरे की तरीके से चमकते हैं और मुंह की सारी दुर्गंध खत्म हो जाएगी। आप देखेंगे कि सारे जो कोलगेट वगैरह मंजन आप करते हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, उससे हज़ार गुना अच्छी है और हज़ार गुना लाभकारी है। तो इसको दर्शकों देखते रहिए और लाभ उठाते रहिए। और इसका इसको आप पहचान लीजिए, ये लटजीरा है, लटजीरा है, इसमें बहुत बड़ी छरियाँ लगती हैं, कांटे लगते हैं और कांटे लग करके आपको जाओ तो कपड़ों में फंस जाते हैं। इसकी पहचान बता दे रहा हूँ, उसको लटजीरा कहते हैं, ध्यान में रखिएगा, भूलिएगा नहीं। ये लटजीरा की जड़ और ये पेड़ पंचा बहुत काम आता है। मैं आपको अगले फिर वीडियो दिखाएंगे, अगले वीडियो में आपको और आगे इससे फ़ायदे बताएंगे, इसके फ़ायदे बहुत से हैं। अभी हमने आपको इतना बताया है, फिर हम आपको मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए भाई जी नमस्कार। और मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो आप लाइक करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए और वीडियो को देखना ना भूलें। मैं कोशिश करके आपको बहुत से वीडियो दिखाएंगे, ayurveda के बारे में बहुत जानकारी देंगे। मुझे जहाँ तक जानकारी होगी ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप लोगों को पेश करेंगे। और आप लोग, मेरा उद्देश्य है कि सारे लोग स्वस्थ हो जाएं, हमारा भारतवर्ष स्वस्थ हो जाए और आत्मनिर्भर हो जाए और किसी प्रकार की ऐसी जड़ी बूटियों का प्रयोग करें कि जिससे मेरा शरीर स्वस्थ रहे और हमेशा अमर रहे और सौ वर्ष कैसे जिएँ और उसके जीने के लिए ayurveda को अपनाइए। सत जीवेम सदा सतम, सौ वर्ष जीना है, लंबी उम्र जीना है तो ayurveda को पकड़िए आप।
आप, मैं किसी कंपनियों के नाम नहीं लेता हूँ, किसी दवाइयों का नाम नहीं लेता हूँ, लेकिन उनका पीछा आप छोड़ दीजिए, उससे साइड इफेक्ट भी होता है, नुकसान भी होता है। और ayurveda की सभी जड़ी बूटियों को आप पहचानते रहिए। मैं हर मर्जों की जड़ी बूटियों के बारे में आपको जानकारी दूंगा। शरीर की जितनी भी बीमारियां होती हैं सब के बारे में जड़ी बूटियाँ बताऊंगा और सबको दिखाऊंगा। और थोड़े दिनों के बाद कैसे कौन सी जड़ी बूटी कैसे बनाई जाती, कैसे दवा बनाई जाती, कितनी मात्रा में बनाई जाती, इसको भी दिखाएंगे आपको। और पूरे भारतवर्ष को है हम जो है सजग कर देंगे। और मेरे वीडियो को देखते रहिए और समझते रहिए। आप अंग्रेजी का खाना, अंग्रेजी अन्य दवाइयों का खाना भूल जाएंगे, ayurveda को ढूंढते फिरेंगे, जड़ी बूटियों को ढूंढते फिरेंगे। मैं आपको किसी ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं आपको ऐसी जड़ी बूटी दिखाऊंगा, ऐसी दिखाऊंगा कि आप तुरंत पा जाएंगे, तुरंत खोज लेंगे और अपने घर में बैठ करके आप दवाइयों को तैयार करके आप प्रयोग करेंगे, आपका पूरा परिवार पैसा बचेगा और शरीर का स्वास्थ्य बचेगा। और शरीर की किसी प्रकार के टेंशन की जरूरत नहीं कि कोई टेबलेट खा लो भैया, मालूम हुआ जय श्री राम हो गए, तो ऐसा भी नहीं है, इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं। और जहाँ पर कोई साइड इफेक्ट होने वाली कोई दवा होगी, मैं उसको बताता भी हूँ कि भाई इसका अधिक प्रयोग ना करें या इस तरह से इसमें ऐसा प्रयोग ना करें, मैं उसके बारे में भी बताता चला जा रहा हूँ। तो इसका आप ध्यान में रखिए और आप वीडियो देखते रहिए, पूरी तरीके से लाइक करते रहिए, पसंद करते रहिए और इसके बारे में आप पूरी डिटेल को समझते रहिए। अगर शरीर को स्वस्थ रखना है और शरीर को बढ़िया रखना है और बीमारियों से बचना है, पैसा बचाना है, शरीर को स्वस्थ रखना है और किसी प्रकार की टेंशन नहीं रखना है और बेहतर बीमारियों से बचाव करके ayurveda को पकड़ना है, तो जीवेम सरदा सतम। ayurveda माने होता आयुर्विज्ञान, जीवन जीने की कला और विज्ञान। विज्ञान की बात आ रही है, अन्वेषण की बात आ रही है, अनुसंधान की बात आ रही है। मैं उसी कड़ी में बता रहा हूँ कि अनुसंधान जड़ी बूटियों को कर रहा हूँ और बता रहा हूँ, प्रचार कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, पूरे भारतवर्ष के लिए निःशुल्क जानकारी दूंगा। मेरे यहाँ पूछने की कोई जानकारी नहीं होती, फीस लेने की कोई जानकारी नहीं होती। अगर कभी चांस मुझे बुलाएंगे, कभी कोई काम होगा तो मैं फीस वूस नहीं लेता हूँ। ये नहीं कि मुझे किराया दीजिए भैया तुम आएंगे आपके यहाँ, या मुझे भैया आप जो है फीस दीजिए, मैं फीस वूस कोई नहीं लेता हूँ कभी। जो जानकारी है निःशुल्क भारतवर्ष को दे रहा हूँ और जिसको पूछना जब पूछे, मैं आपको, मेरा फ़ोन मेरे जेब में रहता है हर समय, मैं बात करता रहता हूँ। हाँ, ये कभी चार्जिंग में लगा होगा, कोई बात होगी, वो परेशानी के लिए मैं आपसे खेद प्रकट करता हूँ। बाकी आप ध्यान रखिए, किसी बीमारी के लिए आप पूछते रहिए और जानकारी लेते रहिए। जहाँ तक मुझे अनुभव है, हर जड़ी बूटियों के बारे में आपको पूर्ण जानकारी दूंगा। कभी कभी ऐसा हो जाता है, भूल जाता हूँ, कहीं बार हो जाता है, कभी नहीं बता पाता हूँ कोई चीज़, तो आप पूछ लीजिए, हम आपको बताते हैं। और ऐसी गलती भी नहीं करूँगा कि आप पूछना पड़े। मैं बार बार बताता हूँ कि आप पूरी तरीके से ये लटजीरा का पेड़ है और इसकी जड़ों को भी पहचानिए और जानिए। पेड़ों को अगर कहीं भी आपको ये इसके बीज उज न मिले या आपको कहीं लगाना हो न मिले, कहीं पहाड़ी क्षेत्रों में, कहीं ऐसे क्षेत्रों में न मिलता हो, तो आप मुझे फ़ोन करिएगा। अभी बरसात की वजह से यहाँ बीज उपलब्ध नहीं, आपको दिखाते, आपको नहीं होगा तो हम आपके बीज भेजेंगे, आपको बीज देंगे इसके, और आपने यहाँ गाड़ लगा दीजिएगा। ये जंगली पौधा है, इसमें बीज की कोई जरूरत नहीं, बहुत मिलता है, हर जगह मिलता है। अब कहीं कहीं नहीं मिलता अलग बात है, लेकिन अगर आप चाहेंगे तो इसके बीज भी मिल जाएंगे। और ये बहुत ही जंगली जड़ी बूटियों में है, झाड़ियों में है, ये अक्सर हर जगह पाया जाता है और इसको आप प्रयोग करना न भूलें। मैं अपनी बात को यहीं पर विराम देता हूँ। भाई लोगों नमस्कार, और आप वीडियो को ज़रूर देखते रहिए और पूरी बात को समझते रहिए और लाभ उठाते रहिए। जीवन सरदा स्तंभ, हमेशा जीवन का ध्यान रखें।